आज के वीडियो को देखकर ना आपको अचंभा होगा, आश्चर्य होगा, क्योंकि आप थोड़ा सा हंसेंगे भी। रीजन ये है क्योंकि मैं ना इंग्लिश को बिल्कुल शुरू से शुरू किया हूं, शुरू से शुरू किया हूं, बिल्कुल Basic से। एबीसीडी आप लोग जो बचपन में पढ़ते हैं वहां से मैंने शुरू किया है, Alphabet से इंग्लिश को पढ़ाना शुरू किया है। इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिए क्योंकि ये वीडियो बहुत ही मस्त होने वाला है और शानदार होने वाला है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहां पर इस बोर्ड पे लिखा है ए से लेकर के जेड तक, ए से लेकर के जेड तक लिखा है, और इसको, इसको ही इंग्लिश में कहते हैं Alphabet. Alphabet एक एक पॉइंट्स को आप आराम से सुनते चलिए और समझते चलिए। जानेंगे Alphabet. Alphabet का हिंदी होता है वर्णमाला। Alphabet का हिंदी होता है वर्णमाला। इस Alphabet शब्द की उत्पत्ति एक ग्रीक भाषा के शब्द, इस Alphabet शब्द की उत्पत्ति एक ग्रीक, ग्रीक भाषा के शब्द अल्फाबेटम से हुआ है। किससे हुआ है? तो अल्फाबेटम से हुआ है। अल्फाबेटम जो कि दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है। Number one alpha and second beta. Number one alpha and second beta. Alpha और बीटा के मिलने के बाद बना हुआ है अल्फाबेटम। क्या बना हुआ है? अल्फाबेटम बना हुआ है। समझिएगा, ये जो अल्फा और बीटा है ना, ग्रीक भाषा का शुरुआती शब्द है। इन्हीं अल्फा और बीटा से ग्रीक भाषा शुरू होता है, स्टार्ट होता है, और इसी को मिला करके इंग्लिश में बना दिया गया अल्फाबेटम। और इस अल्फाबेटम शब्द मिडिल इंग्लिश में आया था। किस इंग्लिश में आया था? मिडिल इंग्लिश में आया था। आप जान जाए एक बात को कि इंग्लिश तीन प्रकार के हैं, एक ओल्ड इंग्लिश है, एक मिडिल इंग्लिश है, और एक अभी जो चल रहा है दौर, इसमें मॉडर्न इंग्लिश हम लोग पढ़ रहे हैं। ओल्ड इंग्लिश, मिडिल इंग्लिश और मॉडर्न इंग्लिश। और इसी मिडिल इंग्लिश में ये शब्द आया जिस शब्द का नाम है अल्फाबेटम। और अल्फाबेटम को संक्षिप्त करके इस मिडिल इंग्लिश में लाने के बाद इसको Alphabet कर दिया गया। तो प्रश्न पहला यह उठता है कि Alphabet किसे कहते हैं? What is alphabet? Alphabet है क्या? इसको समझना बहुत जरूरी है। फिर इसके बाद क्वेश्चन उठता है कि Alphabet कितने प्रकार का होता है, how many types या how many kinds of alphabet. फिर इसके बाद Alphabet का प्रोनाउंसिएशन कैसे होता है। वीडियो को जरूर शुरू से लेकर के अंत तक देखिए क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं इसको पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो आप पहले जानिए Alphabet के बारे में। तो Alphabet क्या है?
सबसे बड़ी बात है कि यहां पर इस नहीं होगा। Alphabet क्या है, Alphabet का मतलब क्या होता है, याद रखिएगा। Alphabet is a combination of 26 letters. लोग कहते हैं alphabet is a combination of 26 letter. समझिएगा इस बात को, Alphabet, एक एक पॉइंट को समझते चलिए, is a combination, is a combination of 26 letters. Alphabet is a combination of 26 letters. Alphabet 26 अक्षरों का संग्रह है, 26 अक्षरों का मेल है। 26 अक्षरों के मेल को Alphabet कहते हैं। लेकिन मैं इस अवधारणा को बिल्कुल गलत बताता हूं, यह बात बिल्कुल सत्य नहीं, यह बात बिल्कुल असत्य है। क्या 26 अक्षर के मेल को Alphabet कहते हैं? वो कैसे? यहां पर देखिए ए बी और यह कहां तक आया है, जेड तक आया है। तो ये जेड तक आया है तो ये कितने अक्षरों का मेल है? तो 26 अक्षरों का मेल है। तो क्या ये Alphabet है? बिल्कुल नहीं, मुझे तो नहीं लग रहा है कि ये Alphabet है, ये Alphabet मुझे नहीं लग रहा है। आप याद रखिए, इसमें से टी को निकाल करके अगर मैं डी के जगह पर डाल दूं और डी को निकाल करके टी के जगह पर डाल दूं तो क्या ये कितने अक्षर का मेल है? तो आप कहेंगे कि सर ये भी 26 अक्षर का मेल है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए Alphabet है कि नहीं, तो आप कहेंगे कि सर ये Alphabet नहीं है। तो कैसे हुआ कि 26 अक्षर के मेल को Alphabet कहते हैं? कैसे आप कह सकते हैं इस बात को? आप कैसे कह सकते हैं कि 26 अक्षरों के संग्रह को Alphabet कहते हैं? ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता है ना। ये भी तो 26 अक्षरों का संग्रह है। यहां पर डी को निकाल करके मैंने टी के जगह पर ला दिया है और टी को निकाल करके डी के जगह पर ला दिया है, तो क्या Alphabet होगा? नहीं होगा। तो अब Alphabet का रियल डेफिनेशन जानिए। Alphabet का वास्तविक डेफिनेशन क्या है? A certain combination of 26 letter is called alphabet. A certain combination of 26 letter is called alphabet. 26 अक्षरों के सुनिश्चित संग्रह को Alphabet कहते हैं। जैसे यहां पर डी नहीं होना चाहिए, यहां पर डी होना चाहिए और टी जहां था वहीं होना चाहिए। यानी ए के बाद बी, बी के बाद सी और ऐसे करके इसको कहां तक जाना है? जेड तक, तब ए Alphabet है, ना कि ए के बाद सी, सी के बाद बी और ए जेड तक जाएगा, तो ये बिल्कुल Alphabet नहीं है। इसको हम Alphabet नहीं कह सकते। Alphabet तो हमारा ये है, रियल में तो Alphabet ये है। तो I think आपको बहुत बढ़िया से समझ में आ गया होगा। Alphabet is a certain, यहां पर ऐड करना बिल्कुल जरूरी है। Alphabet is a certain combination of 26 letter, यह 26 अक्षरों का सुनिश्चित संग्रह होता है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, how many kinds of alphabet. थोड़ा सा Alphabet को एक ट्रिक से भी समझ लेते हैं। Alphabet के लिए ट्रिक क्या है? Alphabet का मतलब होता है वर्णमाला।
वर्णमाला। आप समझिए इस बात को, वर्णमाला, वर्णमाला यानी A B C D F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y और जेड, यानी वर्णमाला। देखिए ना, यहां पर वर्णमाला बन गया है, वर्णों का माला बन गया है। यहां पर वर्णों का माला है। तो माला में क्या जो फूल होते हैं वो अलग-अलग तरीके के होते हैं, हो सकते हैं, लेकिन माला के जो फूल होते हैं एक निश्चित क्रम में सजाए गए होते हैं, एक निश्चित क्रम में ला करके माला के फूलों को रखा जाता है, तभी तो ये वर्णमाला कहलाएगा, तभी तो जाकर के इसे Alphabet हम कहेंगे। तो आपने देखा कि Alphabet को हमने एक ट्रिक के तहत भी जान लिया। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं Alphabet के कितने भाग होते। तो Alphabet को दो भागों में बांटा गया है। इस Alphabet को दो भागों में बांटा गया है, इस वर्णमाला को दो भागों में बांटा गया है। नंबर एक है वॉवेल, पहला है वॉवेल और दूसरा है हमारा कॉन्सोनेंट। दूसरा क्या है? कॉन्सोनेंट। वॉवेल का मतलब होता है स्वर, वॉवेल का मतलब होता है स्वर और कॉन्सोनेंट का मतलब होता है व्यंजन। कॉन्सोनेंट का मतलब होता है व्यंजन। इस Alphabet को दो भागों में बांटा गया है, एक वॉवेल और दूसरा कॉन्सोनेंट, स्वर एवं व्यंजन। तो वॉवेल किसे कहते हैं? पहले एक और बात याद रखिएगा, आप जानते हैं कि ए ई आई ओ और यू को, ए ई आई ओ और यू को हम क्या कहते हैं? तो वॉवेल कहते हैं। सॉरी, इसको आपसे लिख देते हैं, ए ई आई ओ और यू को हम क्या कहते हैं? वॉवेल कहते हैं। A E I O U vowel है और इसके बाद जितना बच जाता है, इसके बाद जितना भी शेष रह जाता है उसको हम क्या कहते हैं? तो कॉन्सोनेंट कहते हैं। तो ए ई आई ओ यू को वॉवेल कहते हैं, इसके बाद जितना बच जाता है, रह जाता है, उसे कॉन्सोनेंट कहते हैं। यह बिल्कुल ही सत्य नहीं है। याद रखिएगा, इस वॉवेल को भी दो भागों में बांटा गया है, इस वॉवेल को भी दो भागों में बांटा गया है। इसको समझिए, एक एक पॉइंट्स को समझिए। इस वॉवेल को दो भागों में बांटा गया है। नंबर एक मेन वॉवेल, नंबर एक है आपका मेन वॉवेल और नंबर सेकंड है सेमी वॉवेल। नंबर सेकंड है सेमी वॉवेल। मेन वॉवेल और सेमी वॉवेल। मेन वॉवेल किसे कहेंगे और सेमी वॉवेल किसे कहेंगे? तो मेन वॉवेल का हिंदी हो जाएगा मुख्य स्वर और सेमी वॉवेल का हिंदी हो जाएगा अर्ध स्वर। यानी ए ई आई ओ यू ये जो है आपका मेन वॉवेल है और डब्ल्यू वाई ये जो है आपका सेमी वॉवेल है। तो वॉवेल भी दो प्रकार के होते हैं, मेन वॉवेल और सेमी वॉवेल।
ए ई आई ओ यू आपका मेन वॉवेल और डब्ल्यू वाई तो आपका क्या हो जाएगा, सेमी वॉवेल। तो आज के बाद से अगर कोई पूछता है कि बताइए वॉवेल टोटल कितने हैं, तो वॉवेल आज के बाद से ये नहीं बोलना है कि वॉवेल पांच है, वॉवेल टोटल कितने हैं तो सात हैं। टोटल वॉवेल सात हैं, पांच वॉवेल नहीं है, टोटल वॉवेल क्या है, सात हैं। अब याद रखिए सेमी वॉवेल और मेन वॉवेल में भले ही डिस्ट्रीब्यूट हुआ है तो उससे मुझे कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन वास्तविक में इसकी जो सिचुएशन है, इसकी जो परिस्थिति है, ये सात ही हैं। अब मेन वॉवेल और सेमी वॉवेल में भले ही डिस्ट्रीब्यूट हो गए, और इसके बाद जो भी होता है, इसके बाद जो भी बच जाता है बी सी डी, ये सब जितना बच जाता है जेड तक, ये आपका क्या होता है, कॉन्सोनेंट होता है। तो वॉवेल और कॉन्सोनेंट Alphabet को दो भागों में बांट दिया गया, एक वॉवेल हो गया और दूसरा कॉन्सोनेंट हो गया। मेन वॉवेल को भी दो भागों में बांट दिया गया, एक मेन वॉवेल हो गया और दूसरा क्या हो गया, सेमी वॉवेल हो गया। अब हम जानेंगे इस वीडियो में बहुत अच्छी तरीके से जानेंगे कि आखिर वॉवेल किसे कहते हैं और कॉन्सोनेंट किसे कहते हैं, वॉवेल क्या होता है और कॉन्सोनेंट क्या होता है। तो वॉवेल वह है, वॉवेल जानेंगे हम। वॉवेल यानी होता है मतलब स्वर। वॉवेल किसे कहेंगे? तो वॉवेल वह है, स्वर वह है जिसका उच्चारण खुद इसी के सहायता से होता है, इसमें कॉन्सोनेंट की आवश्यकता नहीं होती है। इसका प्रोनाउंसिएशन इसी के सहायता से होता है, इसमें कॉन्सोनेंट की कोई जरूरत नहीं होती है। जैसे कि मैं यहां पर ए ई आई ओ यू, यहां पर मैंने पांच वॉवेल लिख दिए, सपोज डेट मान लीजिए, तो इसका हम प्रोनाउंसिएशन कर रहे हैं, यानी यहां पर ए तो ए, ई तो ई, आई यानी आ और प्लस ई, इस आई का प्रोनाउंसिएशन जब मैंने किया तो क्या आया, आ प्लस ई, यानी जब इसका उच्चारण हुआ तो आ और ई को मिलाकर के हुआ, यानी वॉवेल वह होता है जिसका उच्चारण, इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि वॉवेल वह है जिसका उच्चारण, जिसका प्रोनाउंसिएशन खुद इसी के सहायता से होगा, यानी वॉवेल इज डेट, आप कह सकते हैं vowel is that which articulate, which is articulate, which is articulate itself, which is articulate itself, जिसका उच्चारण खुद इसी के सहायता से हो, वही आपका क्या होता है, वॉवेल होता है। और आप ऑलरेडी जानते हैं कि वॉवेल दो प्रकार के होते हैं, मेन वॉवेल और सेमी वॉवेल। अब जानते हैं हम कॉन्सोनेंट के बारे में। कॉन्सोनेंट क्या होता है, कॉन्सोनेंट आखिर किसे कहते हैं? कॉन्सोनेंट का हिंदी होता है व्यंजन, कॉन्सोनेंट का हिंदी होता है व्यंजन। और ये total A E I O U W Y को छोड़ करके जितना बच जाता है ये टोटल कॉन्सोनेंट होता है। तो कॉन्सोनेंट किसे कहते हैं? तो कॉन्सोनेंट वह है जिसका उच्चारण वॉवेल और कॉन्सोनेंट दोनों के सहायता से होता है। कॉन्सोनेंट वह है जिसका उच्चारण वॉवेल के सहायता से होता है, उसे कॉन्सोनेंट हम कहते हैं। समझिएगा इस बात को। मान लीजिए कि के एम एल पी, ये आपका क्या है, कॉन्सोनेंट है। तो अब हमें इसका उच्चारण करना है, तो के यानी के को उच्चारण कर क प्लस ए, के।
एम, यानी इसको देखिए कैसे उच्चारण करें, ए प्लस म, एम, एल, ए प्लस ल, एल, पी यानी प प्लस ई, पी। समझिए इस बात को। अब यहां पर के, के का उच्चारण कर रहे थे यानी क प्लस ए आपका क्या है, तो वॉवेल है। यहां पर एम का उच्चारण कर रहे हैं तो एम तो है ही, लेकिन ए आपका यहां पर क्या है, वॉवेल है। यहां पर एल का उच्चारण कर रहे हैं तो ल तो है ही, लेकिन इसके साथ क्या जुड़ा हुआ है जी, ए जुड़ा हुआ है, यानी ए आ प्लस ल, यानी पी का उच्चारण कर रहे हैं तो पी तो ऑलरेडी है, लेकिन इसके साथ ई जो है आपका क्या है, वॉवेल है। यानी कॉन्सोनेंट का उच्चारण जब भी होगा तो वॉवेल के सहायता से होगा, अकेले कॉन्सोनेंट का प्रोनाउंसिएशन नहीं किया जा सकता है। यानी आप कह सकते हैं कि कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट is that, consonant वह है which is articulate, which is articulate, जिसका उच्चारण किया जाता है, which is articulate, जिसका उच्चारण किया जाता है it, uh, with the help of, with the help of vowel. किसके सहायता से, तो वॉवेल के सहायता से। कॉन्सोनेंट वह होता है जिसका उच्चारण वॉवेल के सहायता से किया जाता है। यानी मैंने आपको Alphabet को बहुत ही बढ़िया से एक एक पॉइंट्स को डिनोट करते हुए, एक एक पॉइंट्स पर चर्चा करते हुए आपको Alphabet मैंने बहुत बढ़िया से सिखा दिया। ये हुआ Alphabet. इसके बाद के वीडियो में हम आपसे मिलते हैं। अगर आप Grammar को बढ़िया से नहीं पढ़े हैं तो इसके पहले मैंने बताया है कि What is Grammar, Grammar क्या है, How many kinds of grammar, Grammar कितने प्रकार का होता है। तो बेसिक इंग्लिश के तहत, अ, आप मेरे पहले वीडियो को देख लीजिएगा, मैं उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स तक जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि मैं संकल्प ले चुका हूं कि आपको Grammar सिखाऊंगा बिल्कुल शुरू से। इतना देर के लिए आप वीडियो पर बने रहें, इसके लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद आप सबों का। Have a nice day.